दिवाकर जी, मान लीजिए ये आपका फर्स्ट मंथ है और इस महीने आपने तीन हज़ार तीन सौ रुपये का सामान लिया, जिसकी वजह से आपको दस आईपी का इंसेंटिव टर्नओवर मिला। तो देखते हैं पहले महीने आपको ऐसा करने पर कितनी आमदनी हुई। आपकी पहली इनकम तो रिटेल प्रॉफिट है। जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि 10 से 20 प्रतिशत रिटेल प्रॉफिट मिलता है और लगभग 15 प्रतिशत एक एवरेज हमारा रिटेल प्रॉफिट है। तो आपने तीन हज़ार तीन सौ रुपये का सामान खरीदा है, तो इसका अगर मैं पंद्रह प्रतिशत लेता हूँ, जो कि लगभग बनता है पाँच सौ रुपये के आसपास। अब हम देखेंगे हमने परफॉर्मेंस बोनस कितना कमाया। परफॉर्मेंस बोनस हमारे इंसेंटिव पॉइंट के ऊपर मिलता है, तो हमने कितने इंसेंटिव पॉइंट का बिजनेस किया है अभी तक दिवाकर जी इस महीने?
दस आईपी।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, मैंने इस महीने दस आईपी का बिजनेस किया है। अब अगर आप यहाँ टेबल में देखिएगा तो मैंने दस आईपी का बिजनेस किया, यानी कहीं ना कहीं तीन आईपी से ऊपर, ठीक है ना?
जी।
तो यहाँ मेरा परसेंटेज लेवल कितना है? पाँच।
पाँच परसेंट।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, मैं पाँच परसेंट के लेवल पर पहुंच गया हूं। इसीलिए जो मैंने ये अभी दस आईपी का बिजनेस किया है, इस पर पाँच प्रतिशत परफॉर्मेंस बोनस भी मिलेगा। दस आईपी का टोटल वॉल्यूम कितना होगा? दस आईपी और एक आईपी है सौ रुपये का, तो ये हो गया टोटल बिजनेस आपका एक हज़ार रुपये का, ठीक है ना? और एक हज़ार का अगर मैं पाँच परसेंट निकालता हूँ तो ये होता है पचास रुपये। यानी कि आपने पहले रिटेल प्रॉफिट कमाया था साहब पाँच सौ रुपये और ये हुआ पचास, तो आपकी इस महीने की टोटल आमदनी कितनी हो गई?
पाँच सौ पचास रुपये।
बिल्कुल सही कहा आपने। अब मैं लेके चलता हूं सेकंड मंथ। ये बात थी पहले महीने की। दूसरे महीने में हमने काम शुरू किया। सबसे पहले दिवाकर जी आप हैं यहाँ, आपने भी यहाँ पर तीन हज़ार तीन सौ रुपये का सामान खरीदा, ठीक है ना, जिसकी वजह से मानो दस आईपी आपने किया। दूसरा, आपने अपने बिजनेस को एक्सपेंड किया, उसके लिए आपने एक एक करके जो मुझे लोगों की लिस्ट हमने आपसे बनवाई, पच्चीस लोगों को मनवा अपना हम लोगों से एक एक करके मिलवाना शुरू किया। मान लेते हैं उनमें से सिर्फ पांच लोग ही हमारे साथ बिजनेस के लिए शुरू करते हैं। हालांकि औसत भी हमने देखा था कि बीस के आसपास होता है, बट हम मानते हैं पांच लोग। एक नाम दे देते हैं ए, दूसरा बी, तीसरा सी, चौथा डी और पांचवा ई मान के चलो जुड़ते हैं। ये पांच लोग भी ना दिवाकर जी तीन हजार तीन सौ, तीन हजार तीन सौ, तीन हजार तीन सौ का बिजनेस करते हैं।
ठीक है ना?
जी।
अब इसके ऊपर देखते हैं, जैसे तीन हज़ार तीन सौ का बिज़नेस का मतलब हो गया, इनका भी कितना कितना आईपी हो गया दिवाकर जी?
दस आईपी।
बिल्कुल ठीक है, इन लोगों ने भी दस आईपी का बिज़नेस कर लिया। और कहीं ना कहीं जैसे अब ये दस आईपी पर देखते हैं कि इस महीने आपका इंसेंटिव का कैलकुलेशन क्या होता है, आपने और आपकी डायरेक्ट डाउनलाइन किस किस प्रतिशत लेवल पर है, इसको देखते हैं और हम इससे कितना कमाएँगे। तो जैसे दस आईपी इन्होंने कर लिया तो इनका प्रतिशत लेवल कितना हो गया?
पाँच परसेंट।
बिल्कुल सही कहा आपने, ये हो गए पाँच प्रतिशत के लेवल पर, ठीक है ना। अब इस महीने आपने साहब किया दस आईपी, ठीक है, और दस आईपी ए ने किया, दस आईपी बी ने किया, दस आईपी सी ने किया, दस आईपी डी ने किया और दस आईपी ई ने किया।
जी।
दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, टोटल कितने आईपी का बिजनेस हुआ?
साठ आईपी।
साठ आईपी का बिजनेस हुआ साहब। और जैसा मैंने आपको पहले बताया था, हमारे यहाँ एक्यूमुलेशन पे जुड़ता है। तो लास्ट मंथ आपने कितना आईपी किया था?
दस आईपी।
बिल्कुल ठीक, पिछले महीने का दस आईपी और करंट मंथ का हुआ साठ आईपी।
साठ आईपी।
टोटल कितना आईपी हुआ एक्यूमुलेशन के ऊपर?
सत्तर आईपी।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, सत्तर आईपी का बिजनेस किया। अब मैं दोबारा आपको चार्ट पे लेके जाऊंगा। यहां देखिए, जैसे आप पचास आईपी का बिजनेस करते हैं या उससे ऊपर, आपका परसेंटेज लेवल कितना हो जाता है?
नौ परसेंट।
बिल्कुल ठीक, यहां पर नौ परसेंट पे पहुंच जाते हैं। टारगेट पचास का था, आपने कितना आईपी किया?
सत्तर।
सत्तर आईपी किया। तो यानी कि यहां पर आपका प्रतिशत लेवल कितना हो गया?
नौ।
आप पहुंच गए हैं यहाँ नौ प्रतिशत के लेवल पर साहब।
जी।
अब यहाँ नौ प्रतिशत के लेवल पर आपका इंसेंटिव कितना है, हम उसकी गणना करते हैं कि आप कितना यहाँ पर कमा रहे हैं। सबसे पहले आपने दिवाकर जी खुद तीन हजार तीन सौ का बिजनेस किया, पंद्रह प्रतिशत उसका रिटेल मुनाफा हमने ऊपर कैलकुलेट किया था, लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास मिलता है। दस आईपी आपने खुद किया, एक आईपी सौ रुपये का है तो एक हजार का बिजनेस हुआ, ठीक है। और अभी आप कितने परसेंट पे हैं?
नौ परसेंट।
नौ परसेंट पे है। तो इस हिसाब से अगर हमने इसको कट किया तो आपको मिलता है नब्बे रुपये, यानी कि पाँच सौ जमा नब्बे, टोटल अभी कितना मिला आपके खुद के काम पर? पाँच सौ नब्बे रुपये।
पाँच सौ नब्बे।
अब देखते हैं ए बी सी डी के काम करने से आपको क्या मिलता है। देखिए, ए हो, बी, सी, डी या ई, ये कितने प्रतिशत पर है?
पाँच प्रतिशत।
पाँच प्रतिशत पर। और आप कितने प्रतिशत पर हैं?
नौ प्रतिशत पे।
नौ प्रतिशत पर। यहां पर ये लोगों ने बिजनेस कितना किया? ए बी सी डी ने दस, बीस, तीस, चालीस, बिल्कुल ठीक कहा आपने, पचास आईपी।
पचास आईपी।
और जब आप एक लेवल ऊपर जाते हैं तो आपको डिफरेंशियल मिलता है, यानी कि आप नौ पे और आपकी टीम है पाँच पर, नौ माइनस चार कितना हो गया?
चार प्रतिशत।
चार प्रतिशत।
यानी जो पचास आईपी है, फिर एक आईपी है सौ रुपये का, यानी आपका बिज़नेस हो गया पाँच हज़ार रुपये का दिवाकर जी। इस पे चार परसेंट अगर निकालता हूँ मैं तो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो काटा, पाँच चौक बीस, दो सौ रुपये। दो सौ रुपये इस टीम से मिला आपको, यानी पहले पाँच सौ नब्बे जमा दो सौ, टोटल कितना हो गया दिवाकर जी? सात सौ सात सौ नब्बे रुपये आपका इस महीने का इंसेंटिव है।
सात सौ नब्बे।
अब दिवाकर जी, हमने ये दूसरे महीने का देखा सारा कैलकुलेशन, अब हम चलते हैं तीसरे महीने की तरफ। ठीक है दिवाकर जी,
जी।
थर्ड मंथ की तरफ चलते हैं। मुझे एक बात बताइए दिवाकर जी, आपकी डाउनलाइन में ए बी सी डी ये लोग आए हैं, ए बी सी डी और ई, ये किस लिए आए हैं? यहाँ बिजनेस करने के लिए आए हैं, ये भी कमाना चाहते हैं और ये भी अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहते हैं।
बिज़नेस करने के जी।
तो हमने भी इनकी लिस्ट बनवाई, हमने भी इनको बोला 25-25 लोगों को इंट्रोड्यूस करने के लिए, इन्होंने भी अपने गेस्ट इंट्रोड्यूस किए, हमने इन्हें भी इसी तरीके से प्लान दिखाया, उसकी वजह से इन लोगों ने भी अपने बिजनेस को बढ़ाया है दोस्त, ठीक है ना।
जी।
अब मैं एक रैंडम एग्जांपल लेता हूं यहाँ पर, ठीक है ना, एक रैंडम एग्जांपल लेता हूं कि मान लीजिए कि हमारे साथ A B C D E ये सारे लोग काम कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है ना, एक रैंडम ले रहा हूँ। ए के नीचे मानिए ज़्यादा नहीं, हम दिखा सभी को प्लान रहे हैं 25-25 लोगों को। ए के नीचे चार लोगों ने बोला कि ठीक है मैं आपके साथ बिजनेस करूंगा, बी के नीचे तीन लोगों ने बोला, सी के नीचे तीन लोगों ने बोला, डी के नीचे दो ने बोला और ई के नीचे एक ने बोला। ये आपका पूरा था, सबसे ऊपर आप खुद हैं यहाँ पे। चार तीन सात, सात और तीन सात, दस, दस और दो बारह और एक तेरह।
दस। तेरह।
इस महीने तेरह लोगों की टीम बनी, प्लस पिछले महीने एक दो तीन चार पाँच आपकी टीम थी, एक आपको मिला के टोटल कितने लोग हो गए? उन्नीस। उन्नीस लोगों की टीम हो गई। अब ये उन्नीस लोग हर महीने, ज्यादा नहीं कह रहा हूं, तीन हजार तीन सौ रुपये, यानी कि सिर्फ साहब दस आईपी का बिजनेस करते हैं, सामान खरीदते हैं, तो कुल कितना टर्नओवर होता है दिवाकर जी? अब हम आगे कैलकुलेट करते हैं। अब इनके दस आईपी करने से क्या हो गया, उन्नीस गुना दस, टोटल कितना टर्नओवर हुआ?
एक सौ नब्बे आई।
एक सौ नब्बे आईपी का। ये हर महीने टर्नओवर बढ़ रही है। पहले महीने थी दस आईपी साहब, ठीक है ना? दूसरे महीने कितनी की थी हमने पिछले महीने? साठ।
साठ I P
और ये थर्ड मंथ में कितना हो गया?
एक सौ नब्बे।
190 आईपी हो गया। ऐसे ही लोग जुड़ते रहेंगे, आपकी हर महीने टर्नओवर बढ़ जाएगी और आपकी एक्यूमुलेटेड टर्नओवर भी बढ़ जाएगी। इसके दिवाकर जी दो आपको फायदे मिलेंगे। इस बात को कहूं तो इसको, इस बात के दो मतलब निकलते हैं। पहला, आपका लगातार प्रमोशन होगा। दूसरा, आपकी लगातार इनकम बढ़ेगी।
जी।
जब आप और आपकी टीम मिलकर, या आप दोबारा चार्ट पे देखिए, यहां पर 210 आईपी का बिजनेस करती है। कितने आईपी का?
दो सौ दस।
210 आईपी का बिजनेस करती है, तो आप कितने परसेंट पे पहुंच जाते हैं?
चौदह परसेंट।
14 परसेंट पे पहुंच जाते हैं। जैसे ही आपकी टीम मिलकर इतना का बिजनेस करती है। अगर मैं यहां जोड़ने की बात कहूं, 10 जमा 60 जमा 190 कितना हो गया?
दो सौ साठ।
दो, बिल्कुल ठीक कहा आपने, 260 आईपी, यानी इस महीने आप कितने परसेंट पे पहुंच गए?
चौदह परसेंट।
14 परसेंट पे साहब। दोबारा चार्ट पे आइए, इसी क्रम में जैसे 690 आईपी का बिजनेस होगा आप 19 प्रतिशत पे पहुंच जाएंगे। जैसे ही 2130 आईपी का बिजनेस होगा आप 24 प्रतिशत पर पहुंच जाएंगे। और ये जो 24 प्रतिशत का लेवल है ना दिवाकर जी, इसको कहते हैं मास्टर। क्या बोलते हैं?
मास्टर।
यहां पर आपकी इनकम 5000 से 15000 तक हो सकती है। कितने से? 5000 से
पंद्रह हज़ार।
15000 तक होती है। इस लेवल को एक्चुअली हम सपनों की चाबी भी कहते हैं। ये लेवल जो है इसको कहते हैं सपनों की चाबी। क्यों बोलते हैं हम इसे सपनों की चाबी? क्योंकि इस लेवल पर आके आपकी बाकी इनकम भी खुलनी शुरू हो जाती है। इसके बाद अगर आप अपने नीचे आपकी कोई भी एक डाउनलाइन में अगर एक मास्टर बनाते हैं, एक सिंगल लाइन में, मान के चलिए यहां पर आप हैं, ठीक है दिवाकर जी, आपने अपने नीचे एक मास्टर बना दिया। जैसे आपने अपने नीचे एक मास्टर बना दिया साहब, तो आप विदेश यात्रा का आपको फंड मिलना स्टार्ट हो जाता है, जिसे हम बोलते हैं साहब टूर फंड। जैसे ही आपने अपने नीचे, मान के चलिए एक यहां आपने बनाया, इसका नाम मैं ए दे देता हूं, आपने अपने नीचे दो और मास्टर बना दिए आपने, तो आप जैसे ही अपने नीचे टोटल तीन मास्टर बना देते हैं तो आपका कार फंड स्टार्ट हो जाता है। जैसे ही आप अपने आगे डी ई एफ और तीन यानी टोटल छह मास्टर बना देते हैं, तो साहब आपका हाउस इन्वेस्टमेंट जो फंड है वो आना स्टार्ट हो जाता है। अभी दिवाकर जी, मैंने आपको सिर्फ दो इनकम के बारे में बताया है, अभी बाकी आठ इनकम और है, वो सब किस तरह से आता है, उनकी क्या कैलकुलेशन है, अगर आप ये सब विस्तार से जानना चाहते हैं उसके लिए आपको हमारे एक सेशन और लगाना होगा जिसे कहते हैं Galway marketing plan. Glaze marketing plan है, इसका समय स्थान मैं आपको बता देता हूं, आपका वहां पर स्वागत है। तो दिवाकर जी, मैं एक बार अपनी पूरी प्रेजेंटेशन को ना थोड़ा आपके साथ कंक्लूड करता हूं, यानी उसका निष्कर्ष देता हूं कि हमारे बिजनेस में आपको कुल छह बातों पे ध्यान देना है। छह बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। दिवाकर जी, हमें करना क्या है? पहला नंबर का पॉइंट, हमें सबसे पहले अपनी दुकान बदलनी है। पुरानी किराने की जो दुकान थी उसको छोड़ना है और हमें जो हमारा गैलवे शॉप है हमें इससे प्रोडक्ट खरीदना है। ये है पहला काम, ठीक है दिवाकर जी?
जी।
दूसरा, अगर प्रोडक्ट अच्छे लगेंगे तो आपको हमें छह और लोगों की दुकान बदलवानी है, छह दुकान बदलवानी है, उन्हें भी ऐसा करने के लिए प्रेरित करना है। ये हमारा दूसरा काम है। तीसरा है, उसके लिए कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको एक महीने में इन ए वन मंथ 25 गेस्ट को हमसे मिलवाना है। यह है आपका तीसरा काम। चौथा निकल कर आता है, इसके लिए आपको रोज सिर्फ दो घंटे का समय इस बिजनेस को देना है, सिर्फ ये। आगे मैं पांचवा बात करूं तो इस बिजनेस को जो आपको करना है ना, इसके लिए आपको प्रॉपर ट्रेनिंग लेनी है। हमारी कंपनी के शानदार ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो हम कंडक्ट करते हैं या हमारे सीनियर कंडक्ट करते हैं। हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम आपको ऑनलाइन भी अवेलेबल है, अपने समय के अनुसार आप वहां से भी ट्रेनिंग कर सकते हैं। छठा है point Diwakar ji, team work. आखिरी है दिवाकर जी टीम वर्क, आखिरी है मगर ये सबसे महत्वपूर्ण है। हमारा बिजनेस एक टीम वर्क का बिजनेस है दिवाकर जी। हमारे यहाँ पर कोई अकेले नहीं होता है, हम सब मिलकर एक साथ काम करते हैं। मैं आपको हमारी बाकी टीम मेंबर से भी, मेरे सीनियर से भी मिलवाऊंगा। सब बहुत अच्छे इंसान हैं, हम सब मिलकर एक फैमिली की तरह काम करते हैं और एक दूसरे की पूरी मदद करते हैं। तो जब गैलवे डिस्ट्रीब्यूटर बनेंगे आप, इस फैमिली का हिस्सा हो जाएंगे। तो यहाँ मेरी जो प्रेजेंटेशन है दिवाकर जी, वो यहाँ पर खत्म होती है।